नमस्कार सबको, सत श्री अकाल। मैं गुरदीप सिंह फसलों की जानकारी से। साथियों, आज धान के अंदर हम बात करेंगे बीपीएच के बारे में। धान का भूरा plant hopper, brown plant hopper जिसको बोला जाता है, बीपीएच जिसको बोला जाता है। तो सोलह सत्रह तारीख को कृषि मेला था हिसार के अंदर, तो वहाँ पे भी पहुँचे और उस वहाँ पे जो भी साइंटिस्ट है टाइम टू टाइम इस पे गौर करते हैं और चर्चा करते हैं और खेती करते हैं, एक टाइप से अनुसंधान करते हैं, उनसे मिले, उनसे काफ़ी जानकारियाँ इकट्ठी हुई। और ये जो आप पंपलेट देख रहे हो, धान की खेती के ही पंपलेट है, डीएसआर मेथड हो गया, धान के खरपतवारों के बारे में जानकारी मिली और हॉपर के बारे में जानकारी खुली ली गई और <clears throat> धान के अंदर फर्टिलाइज़र के बारे में जानकारी ली गई। तो उन, उनके बारे में चर्चा हुई। तो आज उनमें से एक पौधे का तेला जिसको हॉपर बोला जाता है उसके बारे में चर्चा करेंगे। <clears throat> बीपीएच जिसे बोला जाता है, जिसका साइंटिफिक नाम नीला पर्वत लुर्गस होता है, तो उस चीज़ के बारे में आज बातचीत करेंगे और आपको बताएंगे एक एक चीज़, उसका क्या-क्या लक्षण होता है और किस तरीके से वो अपने एरिया के अंदर रहता है और कब ये नुकसान करता है और कब नहीं, और इसके कितने मतलब होने चाहिए एक प्लांट के अंदर भी अपने को स्प्रेइंग करने की उस टाइम ज़रूरत होती है। तो पौधे का तेला, भूरा तेला भी इसको बोला जाता है, ठीक है। तो इसकी लाइफ साइकिल है जो बत्तीस से पैंतीस डेज की होता है, होती है। और उसके बाद इसका जो निम्फ होता है जिसको शिशु बोला जाता है और वयस्क जिसको अडल्ट बोला जाता है, ये धान के तने को चूसते हैं, तने से रस चूसते हैं। और क्योंकि ये कब आता है, मिल्क ग्रेन स्टेज पे आता है, मिल्क ग्रेन स्टेज पे आता है। और तब जब प्लांट की आखिरी स्टेज चल रही होती है, धान अस्सी दिन, पचासी दिन, नब्बे दिन का हो चुका होता है जो बासमती है, और उनके अंदर ये जो भी न्यूट्रिशन का जाइलम फ्लोएम के द्वारा ऊपर से नीचे तक कर भोजन को पहुंचाया जा रहा है, तो उसको ये बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है और सेल को ये नुकसान पहुंचाता है। और इससे पौधा जो पीला पड़ने लग जाता है और भूरा पड़ना लग जाता है और सूखने भी लग जाता है। और इसके जो नुकसान होता है उसको हॉपर बर्न के नाम से जाना, जाना जाता है साथियों। तो एक हॉपर बर्न बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है, तो इसको ध्यान से देखिएगा धान की खेती के अंदर। और इसके द्वारा हॉपर के द्वारा हॉपर के द्वारा एक दो रोग और भी फैलते हैं, जो जिसको घासीय स्टंट और विल्ट स्टंट रोग का वाहक भी बोला जाता है हॉपर को। तो ये बहुत ही खतरनाक रोग है, परंतु अपने एरिया के अंदर इतना attack नहीं होता है और कम ही देखने को मिलते हैं। परंतु अगर ज़्यादा attack हो जाए, सही समय पे पेस्टिसाइड का use ना हो, तो ये अपने घातक हो सकते हैं अपनी कॉटन ये राइस के लिए।
जो प्रारंभिक लक्षण होते हैं इसके, गोलाकार पीले धब्बे अपने को जो राइस है उसके स्टेम पे, तने पे दिखाई देंगे, और ये फ्लोएम होता है उसका रस चूसता है, इसके कारण ही हॉपर होता है, ठीक है। और इसको कम करने के लिए क्या होता है साथियों, बीपीएच को कम कैसे करें, जो नाइट्रोजन है उसको स्प्लिट डोज के अंदर दें बड़े तरीके से, जैसे ऐसे नहीं भी एक बीघे के अंदर एक गट्टा डाल दिया और काम ख़त्म, उसको 10-10 15-15 केजी करके स्प्लिट डोज के अंदर दें, इससे हॉपर बर्न की समस्या अपने को नहीं आएगी। एक अपने जो धान है वो ढाई से तीन मीटर लगाने के बाद, सीधी लाइनों में ढाई से तीन मीटर लगाने के बाद, उसके बाद साइडों के अंदर कोई 10 सेंटीमीटर 15 सेंटीमीटर जगह छोड़ दे जाएँ, एक पूरा घेरा छोड़ दें, और उसके द्वारा ये काफ़ी कंट्रोल हो सकता है। ये यूनिवर्सिटियों की रिकमेंडेशन है, मैं उसके अनुसार ही बात कर रहा हूँ, कोई ये फेक बात नहीं हो रही मेरे पर, ठीक है। और उसके बाद हम बात करें 30 सेंटीमीटर जगह छोड़नी है तो जैविक विधियों की बात कर लेते हैं। जैविक विधियाँ के अंदर भी काफ़ी फार्मर देखते हैं भी कैसे करते हैं। जैविक विधियों के बारे में बताऊंगा भी कहाँ कहाँ ये यूज होती है। जैविक विधियों के अंदर चरम प्रकोप पे जब ये हॉपर होता है, उसमें 10 दिनों के अंतराल पे एक इंसेक्ट होता है लाइकोसा स्यूडो एनुलता, इसको जो भी जैविक खेती करते हैं, जहाँ पे भी खेती स्टेब्लिश है, बढ़िया तरीके से खेती हो रही है, वहाँ पे इन जीवों को लैबों के अंदर तैयार करके छोड़ा जाता है। उसके बाद सिटोरिनिस लिविडेफिन्स वयस्क होता है, जो 200 से 250 बग प्रति हेक्टेयर छोड़े जाते हैं, प्राकृतिक शत्रु हैं ये, और ये नेचुरल रूप से भी पाए जाते हैं, प्रकृति के अंदर भी पाए जाते हैं अगर हम मैनेजमेंट आईपीएम के तरीके से करें। मैं आईपीएम का तरीका आपको बता रहा हूँ, आईपीएम का मेथड ही बता रहा हूँ, तो उसके ज़रिए हम बताएंगे, जिसको इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट बोला जाता है। तो 200 से 250 बग प्रति हेक्टेयर प्राकृतिक शत्रु छोड़े जाते हैं, जिससे ये हॉपर कंट्रोल होता है। और इसके अंडों का आम परजीवी, जो अंडों के ऊपर, इसके ऊपर परजीवी के जो ऊपर में रहता है, उसका नाम हाइमेनोपटेरियन तेतेया है, जो इसको नुकसान पहुंचाती है। अंडों का शिकार और शिशु का शिकार, जिसको मैंने निम्फ बोला, जो निम्फ बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, तो उसको मिर्ड बग खाते हैं। मिर्ड बग एक इंसेक्ट है जो नेचुरल रूप से प्रकृति के अंदर पाया जाता है। अगर हम ज़्यादा पेस्टिसाइड का यूज ना करें, आईपीएम के तरीके से चलें, तो अपने ये खेतों में देखने को मिलता है। तो मिर्ड बग इस अंडे को और शिकार और शिशु को खाते हैं। और सामान्य शिकारियों के रूप में हम बात करें, विशेष रूप से साथियों मकड़ियों, मकड़ियाँ भी होती है जो अपने देखा होना, देखा होगा खेतों के अंदर सुबह सुबह हम दौरा करते हैं, जाते हैं, विजिट करते हैं, तो मकड़ियों के ऊपर जाले बने होते हैं। वो भी एक प्रकार का नेचुरल एनिमी है जो हमारे प्रकृति को भी फ़ायदा पहुंचाता है और इंसेक्ट जो हार्मफुल इंसेक्ट है उनको भी कंट्रोल करता है। और उस मकड़ियों के साथ कोक्सिनेलिड नाम का एक इंसेक्ट होता है, वो भी भृंगों को खाता है।
और जो ड्रैगन फ्लाई अपने देखी होगी, डाइटिसिड बिटल जो अपने लेडीबर्ड बिटल आती है इसके अंदर गेहूं के अंदर अपने देखी होगी, उस टाइप का एक कीट होता है, वो भी हमारे को फ़ायदा पहुंचाता है। फ़ायदा कब पहुंचाता है? ये जो बिटल टाइप का कीट होता है वो फ़ायदा तब पहुंचाता है जब हॉपर होता है जो पानी के अंदर चला जाता है, हॉपर पानी के ऊपर गिर जाता है, हवा चलने से कोई भी कारण से हॉपर पानी के अंदर गिर गया तो तब इसको ये खाता है। तो ये रिकमेंडेशन है साथियों इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट की, जो नई दिल्ली के अंदर नॉलेज है देता है हमको किसानों को, तो उसकी रिकमेंडेशन है, उसके अनुसार मैंने ये आपको बताई है। तो इसके बाद हम बात करेंगे कौन से तापमान के अंदर ये रहता है और कब ये ज़्यादा प्रजनन करता है और कब नहीं करता। साथियों जो अपने बीपीएच होता है इसको कौन सा टेम्परेचर पसंद है, तो इसको 27 से 33 डिग्री सेल्सियस अगर अपने टेम्परेचर हो तो वो टेम्परेचर इसको बहुत ही अच्छा लगता है और उस टाइम में समय ये एनवायरनमेंट को पसंद करता है और अपना प्रजनन करता है। और अगर अपने तापमान 38 डिग्री सेल्सियस तक चला जाए और कम से कम 15 डिग्री सेल्सियस हो तो ये प्रजनन नहीं कर सकता उस समय। तो एक ये बात होगी मेन जिस इसका इफेक्ट पॉइंट है। तो रात्रि के समय हम प्रकाश जाल स्थापित कर सकते हैं, जो बीज क्यारियों के पास ना लगाएं और खेत के पास जो धान खेत है उसके बिल्कुल पास ना रखें, थोड़ी सी दूरी पे रखें। और प्रकाश जाल होता है उसके ऊपर एक मिट्टी का बर्तन या पानी से भरा हुआ कोई टब रखा जाए, उसके अंदर केरोसिन तेल डाला जाए तो उससे भी काफ़ी अपने को फ़ायदा हुआ है। और दिन के समय साथियों पीले पेन ट्रैप का यूज किया जाए, जो मैं आपको बता रहा हूँ ये जैविक मेथड के अंदर आता है। और उसके बाद हम <clears throat> chemical की बात करें, केमिकल के अंदर क्या-क्या यूज कर सकते हैं जो आजकल की पीढ़ी वो कर रही है, पहले वाले काम छोड़ चुके हैं। तो एक प्लांट के ऊपर ईटल होता है, कम से कम 5 बीपीएच मिले अपने को तो अपने को स्प्रे करने की ज़रूरत होती है। तो सीधे ही इसके अंदर मैं आपको टेक्निकल बता रहा हूँ भी कौन से कौन से टेक्निकल होने चाहिए, क्योंकि टेक्निकल पे काफ़ी समय से मैं वीडियो बना रहा हूँ तो ये बातचीत करता आ रहा हूँ, क्योंकि फार्मर्स को टेक्निकल का नॉलेज होना चाहिए भी सीधा डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर जाकर मांगे भी मैं को ये डाइनोटेफ्यूरन चाहिए, ये चाहिए, पाईमेट्राजीन चाहिए, क्लोरोपाइरोफोस चाहिए, तो टेक्निकल नाम से मांगेंगे तो वो अगला डिस्ट्रीब्यूटर भी सोचेगा भी इस फार्मर्स को नॉलेज है और हम इसको सही स्प्रे दें। तो ये एक बहुत ही बढ़िया मेथड है। तो पहली बात करें डाइनोटेफ्यूरोन की, जो 20% एस जी के अंदर आता है, उसकी डोज साथियों एक बीघा के अंदर 80 ग्राम होती है और इस डोज को 80 से 100 ग्राम तक भी डलवा रहे हैं।
जब ज़्यादा attack हो। तो उसके बाद पाईमेट्रोजीन, जिसको चेस के नाम से जाना जाता है, ब्रांड नेम है उसका, 120 ग्राम। एक बात और बता दूं साथियों, जब लंबे समय तक कोई टॉप ब्रांड चलता रहता है तो उसका कुछ टाइमिंग का टाइमिंग का पेटेंट होता है वो ख़त्म हो जाता है, तो उससे अगले टाइम पे जो दूसरी पेस्टिसाइड कंपनी है तो उनको बनाने लग जाती है। जो ब्रांड होता है वो महंगा होता है और वही सेम चीज़ होती है, तो हम दूसरी कंपनी का पेस्टिसाइड भी लेके स्प्रे कर सकते हैं जो पेटेंट उनके पास ना हो, पेटेंट ख़त्म हो चुका हो। तो एक उदाहरण बताऊं मैं आपको साथियों, पायरोप्रोक्सीफेन टेक्निकल जो पहले कंपनी बनाती थी, अब उसका वो पेटेंट ख़त्म हो गया, दो तीन साल हो गए, तो अब और कंपनियों की दवाई आ रही है इसके अंदर, तो उन्होंने ये सस्ती कर रखी है, तो उस हिसाब से अपने देख लेना चाहिए भी कौन सा टाइमिंग है। और मिल्क ग्रेन स्टेज पे सबसे ज़्यादा आता है। और क्लोरोपाइरीफॉस बीस ईसी का हम साढ़े बारह सौ एम एल प्रति हेक्टेयर यूज कर सकते हैं। और क्लोरोपाइरीफॉस बीस ईसी का आपको हमने बताया है तो इसका यूज कर सकते हैं। अमिडा क्लोरोपिड सत्रह पॉइंट आठ परसेंट एस एल का यूज करना है, चार लीटर के अंदर एक एम एल दवा का यूज होता है। और ऊपर से ये दवाई नहीं डाल सकते क्योंकि ऊपर से घोल नहीं बनेगा, पहले ही दवाई पानी भर के और डालनी पड़ती है नीचे ही, तो इसका ढंग से घोल बन सके। और इमिडाक्लोप्रिड सत्तर परसेंट डब्ल्यू जी के अंदर आता है, उस दस लीटर के अंदर एक, एक ग्राम ही डलता है, जिसको दानेदार होता है। और साथियों एक एफ एस फॉर्मूलेशन के अंदर आता है जो सीड ट्रीटमेंट के लिए यूज होता है, मैं काफ़ी बार बोल चुका हूँ। उस जो, जो चीज़ सीड ट्रीटमेंट के वास्ते यूज होती है तो वो अपने स्प्रे के अंदर नहीं यूज कर सकते। एफ एस फॉर्मूलेशन हो वो सीड ट्रीटमेंट के लिए ज़रूरी होता है। और एक दो पेस्टिसाइड का मैं और बताऊं जो अपने एरिया के अंदर बिल्कुल बैन है तो उसका हम यूज नहीं कर सकते। बैन बुप्रोफेफ्रिन जो आता है पच्चीस परसेंट एस सी फॉर्मूलेशन के अंदर, वो भी इसके अंदर, और प्लस में थायोमेथोजाम, और ये दोनों ही बैन Insecticide है धान के अंदर, बासमती के अंदर, तो अपने को ये नहीं करने चाहिए क्योंकि कुछ ना कुछ कारण है इसलिए इनको बैन किया गया, तो ये नहीं करने चाहिए अपने को। और अगर फार्मर करता है तो ये एक प्रकार की मूर्खता है। और अगर कोई फार्मर साथियों बताऊं थ्रीन ग्रुप का यूज करता है, थ्रीन ग्रुप अगर कोई यूज करता है तो उसको आने वाले टाइम में बहुत बड़ा नुकसान होगा। कई फार्मर ने प्रैक्टिकल के अंदर देखा भी होगा तो आने वाले टाइम में नुकसान होगा, क्योंकि इंसेक्ट उस इतनी तेज़ी से बढ़ता है तो अपने को नुकसान हो जाता है। कोई भी यूनिवर्सिटी रिकमेंड नहीं करती थ्रीन ग्रुप को, जो भी थ्रीन ग्रुप होता है उसको रिकमेंड नहीं कीजिए, किया जाता, तो फार्मर ना खरीदें। अगर कोई दे रहा है पेस्टिसाइड वाला थ्रीन ग्रुप तो ना लें, उनको बताएं भी हमको थ्रीन ग्रुप नहीं चाहिए, हमको दूसरा ग्रुप चाहिए। तो आप थ्रीन ग्रुप से अलावा बहुत सारे नए टेक्निकल आ चुके हैं, मैंने टेक्निकल बताए हैं, तो इन टेक्निकल का यूज करके आप कर सकते हो। अगर नीचे आप जब स्प्रे करो बीपीएच के लिए पानी ना हो तो सर्वश्रेष्ठ होगा, पानी पहले लगा होना चाहिए और थोड़ा सा सही तरीके से स्प्रे हो तो आपका ये फ़ायदा हो सकता है। तो साथियों धन्यवाद। ये वीडियो कैसी लगी, ये कंटेंट हिंदी में क्यों आ रहा है, इसका कारण ये है कि कई फार्मर्स मेरे को हिसार कृषि मेले के अंदर मिले दूसरी साइडों के, तो वो बोले ये जो पहले वाली लैंग्वेज थी थोड़ी सी डिफ़िकल्ट है, समझ नहीं आती, इसीलिए हिंदी लैंग्वेज में आता आ रहा है ये कंटेंट, क्योंकि सारे एरिए के लोग देख सकते हैं। और आगे भी ऐसा कंटेंट आपको मिलता रहेगा और जुड़े रहें इस चैनल के साथ, आगे से आगे शेयर करें। धन्यवाद।